इंडिया का चार्ट है। अगर आप यहाँ प्राइस को एनालाइज करेंगे वीकली टाइम फ्रेम पर, तो मैं आपको बताऊँ, एक डाउ थ्योरी कहता है कि किसी भी प्राइस में पाँच वेव आती हैं। अप ट्रेंड आएँगे तो पाँच वेव में आएगा, डाउन ट्रेंड आएगा तो पाँच वेव आती हैं। एक बार प्राइस चल के जाने के बाद कहीं कंसोलिडेशन करे या फिर रिट्रेसमेंट करे तो एक वेव का ओवर होना कहते हैं। जैसा कि हम लोग अभी अभी अपनी इंडिसेस में कोविड के बाद एक वेव देखकर दूसरे करेक्शन में हम लोग चल रहे हैं। कभी भी ये जो हाई बने थे 2021 और अभी जो निफ्टी फिफ्टी में हाई बन गए, अगर ये हाई ब्रेकआउट होते हैं तो हम लोग नए हाई लगते हुए देखेंगे, वो सेकेंड वेव होगी, जहाँ हमारे टारगेट निफ्टी में 24,000 अबव है। तो अभी क्या है, ऐसी पाँच वेव आती हैं, करेक्शन के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा। मैं आपको चार्ट दिखाता हूँ, टीवीएस का चार्ट देखिए मंथली टाइम फ्रेम पर, तो आप पाएंगे कि ये वेव किस तरह आपको दिखती है। मंथली टाइम फ्रेम पर मैं आपको दिखाता हूँ, ये ये वीकली टाइम फ्रेम पर भी देख लीजिए तो भी आपको बेहतर ही दिखेगा। ये देखिए, पहला वेव ये खत्म हुआ, फिर कंसोलिडेशन, दूसरे वेव की शुरुआत, अब ये दूसरा वेव यहाँ खत्म हुआ, फिर ये कंसोलिडेशन, अब ये तीसरे वेव की शुरुआत, तीसरा वेव ये, अब ये चौथे वेव की शुरुआत। इस तरह के पांच ट्रेंड आते हैं। पहले ट्रेंड के बाद सबसे बड़ा कंसोलिडेशन, दूसरे ट्रेंड के बाद उससे छोटा और तीसरे ट्रेंड के बाद उससे छोटा। ये चीज़ें मोमेंटम वाइल्ड होते हुए आगे बढ़ता है और तेज तेजी से प्राइस एक्शन प्राइस को ऊपर की तरफ ले जाते हैं। तो अभी हम लोगों ने देखा ये पहली वेव खत्म हुई, एक खरीदारी के बाद पहली वेव खत्म हुई और इस वीकली कंसोलिडेशन के बाद हम जहां तक इस सेलर को जो कि इस इनसाइड कैंडल में था इसको काटने में सक्षम हुए हैं। अब इसके टारगेट क्या हैं, ये वेव खत्म होगी 160 170 तक पहले टारगेट, ये कम से कम टारगेट है। हालांकि मैं दावे से कह सकता हूँ ये हाई ब्रेक होंगे, लेकिन ये सबसे कम टारगेट है। चलिए दूसरी बात, कई लोगों का कहना है कि मैं सिर्फ प्राइस एक्शन पे बिलीव करता हूँ, प्राइस एक्शन पे वर्क करता हूँ, क्या कोई टूल का भी इस्तेमाल किया जा सकता है? नहीं, आप प्राइस एक्शन पे काम कर रहे हैं बेहतर, इससे बेहतर कुछ नहीं चाहिए, प्राइस फर्स्ट है। अगर आप चाहते हैं कि कोई टूल आपकी सहायता करे और आपको ट्रेंड को और क्लैरिटी से बता पाए, तो देखिए नीचे आप वॉल्यूम देख रहे हैं, खरीदारी के लिए पैसा चाहिए, लिक्विडिटी। तो जब भी खरीदारी में पैसा लगेगा तो वॉल्यूम में रिफ्लेक्शन दिखता है कि कितना पैसा आया मार्केट में, और उसी को अगर कोई कैंडल किसी हफ्ते में वो खरीदारी पूरी तरह से दिख रही हो, जो वॉल्यूम में जितने वॉल्यूम दिख रहे हैं, तो समझ आइए ये एक वैलिड प्राइस एक्शन है। जैसे ये कैंडल देखिए वॉल्यूम का ग्रीन, और ये कैंडल देखिए प्राइस यहाँ 102 से चलकर गया 116.17, और ये वॉल्यूम का कैंडल, तो ये जस्टिफाई कर रहे हैं वॉल्यूम और प्राइस एक दूसरे को। उसके बाद प्राइस में लगातार खरीदारी चली है तो वॉल्यूम्स धीरे धीरे लोअर साइड, अब ये वॉल्यूम फिर देखिए बड़े होने की तरफ बढ़ रहे हैं और प्राइस भी दोबारा जितना डिमांड इस हफ्ते के बाद जितने हफ्ते खरीदारी चली है उसका इम्पैक्ट अब देखने को मिलेगा Welspun में। वॉल्यूम देख लिया, और कुछ देखना है? देखिए वीकली में अगर आप 50 हफ्तों के औसत के ऊपर ट्रेड कर रहे हैं तो भी एक अच्छा भाव माना जाएगा, लेकिन एवरेज प्राइस में क्या है, एवरेज से बहुत दूर नहीं होने चाहिए, उसके आसपास आपके कंसोलिडेशन देखने चाहिए एवरेज प्राइस के पास। तो देखिए ये 50 का मूविंग एवरेज है, इसको भी अगर आप प्लॉट करेंगे ये भी आपको इसी तरह देखिए इसी के आसपास ये कंसोलिडेशन और इसके जस्ट हाई के ऊपर ये दूसरा कंसोलिडेशन। तो बहुत बड़ी क्वांटिटी में बाइंग चल रही है और इसका कर्व भी आपको बता रहा है कि ये टारगेट इस तरह से एवरेज जब ऊपर जाएगा तो ये प्राइस भी ऊपर पहले चलकर जाएगा, एवरेज से औसत से पहले भाव चलकर जाता है। ठीक है, तो ये बहुत अच्छी खरीदारी है। अब अपने ट्रेड प्लान के अकॉर्डिंग इसको प्लान कीजिए और होल्ड कीजिए 4 से 5 8 महीने या साल भर, तो आप पाएंगे ये स्टॉक आपको 200 से ज़्यादा टारगेट दे चुका है। ठीक है, धन्यवाद।